नमस्का दोस्तों, OCK चैनल में आपका स्वागत है आज हम सिंगल करर का ये कुप सुरस सा डिजाइन बनाएंगे जिसे मैंने हाप स्वेटर में, जेन्स हाप स्वेटर में डाला है आप किसी भी प्रजेक्ट में डाल सकते हैं तेडी स्वेटर में, कार्डिगन में, जाकेट में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, शूज में, शॉक्स में, चाहे किसी भी मन्चाहे प्रजक्त में आप इसे अपलाई कर सकते हैं इसे बनाने के लिए हमें 6 के multiple फंदे चाहिए और 5 फंदा extra हम ऐसे 6-6 फंदे गिने तो last में 5 फंदे आने चाहिए तो ये design सामने की तरफ से बनेगा तो border बनाने के बाद ये design का पहला line है और सामने से पहला फंदा edge stitch है इसे slip कर लेंगे उनको अपनी तरफ करेंगे और 3 फंदे लेंगे एक तो तीन तीन फंदे को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे इसे हमें गिराना नहीं है फिर इसे में उन दूसी तरफ करेंगे और एक सीधा फंदा दो फंदा हमने बना लिया उन अपनी ओर करेंगे और फिर इन ही तिनों में एक उल्टा फंदा तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिये अब उन दूसरी ओर करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, ती तो पहला फंदा एजिस्टी चा और इनी छे फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है उनको अपनी ओर करना है तीन फंदों को एक साथ लेना है और तीनों को एक साथ लेते हुए पहले उल्टा फिर इनी तीनों में सीधा फिर इनी तीनों में उल्टा तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए अब उन दूसरी और करेंगे और तीन फंदे सीधा तो इनी छे फंदों को पूरी लाइन में दूराना है तीन फंदा तीन से तीन फंदा बनाएंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे तीन से तीन फंदा बनाएंगे पहले उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा फिर तीन फंदा सीधा तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करते हैं मैं लाइन कंप्लीट करके दिखाते हूं लास्ट में चार फंदे बचेंगे तो तीन फंदों में हम डिजाइन बना लेंगे और लास्ट फंदा एज स्टिच और डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइड तो रॉंग साइड में सभी फंदे उल्टे बनाएंगे रॉंग साइड में कोई भी डिजाइन नहीं पड़ेगा हमें हर उल्टी लाइन में सभी फंदे उल्टे ही बनाने है दिजाइन सिर्फ सीधे से में ही बनेगा तो सभी फंदे उल्टे में बुन लेती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ डिजाइन का तीसरा लाइन और सामने से तो थोड़ा सा चेंग जा जाएगा पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और इन तीन फंदों पर हमने डिजाइन बनाया था तो अब इन तीन फंदों को हम सीधा बनेंगे और देखिए ये तीन फंदे जो सीधे बने गया थे तो अब उन अपनी और करेंगे और इन तीनों फंदों को एक साथ लेंगे और पहले उल्टा फिर उन दूसरी और करेंगे सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और उल्टा तो तीन फंदे से हमने तीन फंदे बना लिए तो इन ही छे फंदों को पहला फंदाया जिस्टी चाह और इन ही छे फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है अब यहां पे तीन फंदे पे डिजाइन बना था तो इन तीन फंदों को सीधा बनेंगे और अगले तीन फंदे यहां देखिए यहां सीधा हमने बना था तो अब इस पे डिजाइन पड़ेगा तो तीन से हमें तीन फंदे बनाने होंगे एक फिर सीधा और फिर उल्टा तो जहां सीधा था वहां डिजाइन बनाते हुए और जहां डिजाइन था वहां सीधा बनाते हुए हमने तीसरे लाइन कम्प्लेट कर लिया और wrong side से ये design का चौथा line है और wrong side सबी फंदे उल्टे बना लेंगे तो देखिए friends चार line का ये repeated design है और design आपके सामने है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो design आपके सामने है आशा है आपको पसंद आया होगा तो यदि आपको design अच्छा लगा है तो कृपयाई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने श्टेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहा है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद